हेलो स्टूडेंट मैं सुमिछ चोहान स्टार्ट करते हैं टूड़े क्लास एक स्टूडेंट है यश उसने कमेंट किया था किसा डाइजेस्टिव ग्लेंड के ऊपर वीडियो बनाईए तो हम आज टॉपिक लेते हैं डाइजेस्टिव ग्लेंड और यश जो है नीट की त्या है हीुमन की एलिमेंटरी के नालसे जो डाइजेशन पॉस्डेस की अंदर है करती है म्क डाइजेस्टिव ग्लेंड जो हैं टोटल थ्री हैं और वो थ्री डाइजेस्टिव ग्लेंड कॉन सी हैं उनके नहीं स gegen लेंड लीवर और पायिक्रियॉस वापस से बता रहा हूँ slivery gland, liver और pancreas ये तीनों वो gland है जो हमारी alimentary कनाल से जुड़ी हुई है associate है help करती है in the process of digestion slivery gland को पहले हम discuss करते हैं number 3 pair it means total कितनी हो गई? 6 3 pair है location इसकी में बता हूँ buccal cavity जो हमारी buccal cavity होती है हमारे mouth के अंदर oral cavity जो हम बोलते हैं, वहाँ ये present होती है slivery gland 3 pair है इसके parotid gland submaxillary, जो हम submandibular भी बोलते हैं और एक sublingual first है parotid gland second is submaxillary है submandibular and third is sublingual इनकी location important है parotid gland below the internal ear ear के भी 3 पार्ट होते है external, middle and internal तो जो internal ear होता है इधर का internal ear और इधर का internal ear उसके नीचे present होगी कौनसी gland parotid gland then submaxillary, submandibular कहां होगी below the lower jaw आपका जो ये lower jaw है इसके नीचे present होती है submaxillary, submandibular sublingual की location है below the tongue इनकी location हो गई, इनकी name हो गई then important इनका work सारी slivery gland ही है नाम अलग अलग है, location अलग अलग है बट work सबका क्या है same all produce saliva into buccal cavity सबका work सेम है ये saliva प्रड्यूस करती है हमारी buccal cavity के अंदर और उस saliva जो होता है food particle के साथ mix होके उसको easily ताकी वो easily हम निगल सके हमारी isophagus के अंदर पास आउट हो सके उसमें help करता है तो यह हमने डिस्टस क्या slivery